ओम प्रकाश गुप्ता की रिपोर्ट।
भले ही सरकार जल रोकने के लिए करोड़ों रुपए खर्च कर रही है, लेकिन इन योजनाओं के अंतर्गत बनने वाले तालाब भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ते जा रहे हैं। ऐसा ही मामला सामने आया है खाचरोद तहसील के वाचाखेड़ी गांव का। यहां सिंचाई विभाग द्वारा लगभग 3 करोड़ 38 लाख की लागत से तालाब का निर्माण किया गया था,
लेकिन पहली ही बारिश में इस तालाब की पाल टूट गई है, जिससे इस तालाब में भरा पानी व्यर्थ बह गया है। अब किसानों को इस तालाब से कोई लाभ नहीं मिल पाएगा। ग्राम वाचाखेड़ी और बागेड़ी की जमीन पर भी फसलों का नुकसान हो रहा है। बताया जा रहा है कि तालाब में पानी लबालब भरा हुआ था, मात्र 1 मीटर ही खाली था, जो अब पूरी तरह से खाली हो चुका है। तालाब फूटने की खबर लगते ही आसपास के 4-5 गांवों के ग्रामीणों का जमावड़ा लगता गया। वहीं सिंचाई विभाग के अधिकारी भी पहुंचे, वो भी वहां फूटे तालाब को देख बेबस नजर आए। ग्रामीणों के अनुसार इसमें भ्रष्टाचार हुआ है, इंजीनियर और ठेकेदार की बड़ी गलती है, जो केवल यहां घूमने आते थे और चले जाते थे। नागदा से संजय शर्मा की रिपोर्ट।
इसमें नुकसान जनता का केवल इतना हुआ है कि इस साल पानी नहीं रोक पा रहे हैं।
नहीं तो इसमें जो 3 करोड़ रुपए जो लागत भी लगी है वो जनता के पैसे के सिवा टैक्स लगता है उनका।
इसमें लागत लगी है तो उसमें तो बहुत जन का है, कंस्ट्रक्शन में जो लागत लगी है अंडर कंस्ट्रक्शन है तो ठेकेदार को फिर से पूर्ण करना पड़ेगा इसमें, तो अलग से कोई लागत देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जो अनुबंध हुआ है उसी के अंतर्गत कॉन्ट्रैक्टर को फिर से करना।
इस बारिश में मतलब किसानों को फायदा नहीं मिल पाएगा।
इस बारिश में किसानों को फायदा नहीं मिल पाएगा, केवल ये नुकसान।
अच्छा, इसका टाइमिंग डेट कब स्टार्ट हुआ था ये?
ये हुआ था अक्टूबर में, 10 अक्टूबर को।
10 अक्टूबर 2019 18 को। जी जी। तो अब इसके लिए आगे प्रक्रिया क्या रहेगी आपकी?
आगे प्रक्रिया ये है कि यदि अभी हमको टाइम मिल जाता है, किसी का ऊपर वाला यदि बारिश नहीं होती है तो 15 से 20 दिन का काम है ये, फिर से किया जा सकता है। और इनकेस यदि नहीं मिल पाए इस बार टाइम तो फिर ये गर्मी के सीजन में ही पूरा पूर्ण कर लिया
इसका जो ड्रेनेज पॉइंट अलग है और यहाँ जो लीकेज पॉइंट अलग है, मतलब इसमें क्या कमी मान सकते हैं?
है। ये तो खैर जांच का विषय है कि कहाँ कमी रह गई, पर हो सकता कहीं अंदर से पाइपिंग रह गई हो, पाइपिंग एक वो रहता है, यदि छोटा सा भी रिसाव रह जाता है अपने उसमें से तो वो धीरे धीरे बढ़ता जाता है।
हाँ। इसमें आपकी इसमें तुरंत एक्शन क्या होगी अब आपकी जो जांच का विषय बता रहे हैं आप, तो क्या एक्शन लेंगे आप?
जांच तो अभी तो डैमेज रिपोर्ट बनेगी और कितनी क्षति हुई है कॉन्ट्रैक्टर को रिपोर्ट किया जाएगा, कॉन्ट्रैक्टर के द्वारा उसकी पूर्ति की जाएगी।
अच्छा, तालाब के आप रास्ते में देख रहे हैं कई जगह जमीन भी कट गई इसके थोप से, पीछे रास्ते में जो हम आ रहे थे उस खेतों में भी नुकसान हुआ है, तो इसके लिए क्या है?
नहीं, खेतों में तो कोई नुकसान नहीं हुआ अभी तो डूब
जो खेत की जमीन कटी हुई है, हमने वीडियो लिया उसका, अभी देखा है मैंने वहाँ पर।
नहीं, वो कोई नुकसान नहीं है, वो मुआवजा मिल चुका, वो डूब क्षेत्र की जमीन ही है,
मुआवजा मिल रहा है, सब मुआवजा मिलेगी, डूब क्षेत्र का उसको
डूब क्षेत्र की जमीन है वो पूरी।
था सब तालाब तो रोज देखने के लिए आते थे हमारे सिंचाई के लिए कि नहीं यार अपने कुएं में पानी भर जाएगा, इसलिए सुबह आके देखा तो नाला में पानी इधर बागेड़ी की तरफ जा रहा, तालाब लीकेज हो गया, तो बिल्कुल हम तो ठंडे टप पड़ गए, क्या बोल नहीं सकते, ऐसे हो गए सब।
हाँ, मतलब इस बार आपको इस तालाब का फायदा नहीं मिल पाएगा।
अरे बहुत फायदा, हाँ इस साल में फायदा नहीं मिलेगा बिल्कुल सर, नहीं ऐसा कुछ नहीं हुआ है तालाब बस वो नहीं, अभी अच्छा पानी भरा हुआ था, हमको बहुत फायदा मिल रहा था।
अच्छा, किसी को जनहानि आर्थिक नुकसान तो किसी के नहीं, केवल तालाब की लीकेज हुई है, इससे पानी चला गया आपका बह के।
नागदा के।